नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं MF सेंट्रल से जो है आप कोई सा Mutual Fund कैसे रिडीम कर सकते हैं। ध्यान रखें, आपके पैन पे कहीं भी किसी भी पोर्टल के साथ, किसी भी आप ब्रोकर के साथ म्युचुअल फंड अगर आपने ओपन किया हुआ है तो MF सेंट्रल पे आज चले आना, यहाँ पे आपको सब कुछ दिख जाने वाला है एक साथ ही। अगर आपका म्युचुअल फंड डीमैट अकाउंट में नहीं है तो इसको आप यहाँ से सेल कर सकते हो विदाउट एनी इशू। अगर आपका म्युचुअल फंड डीमैट अकाउंट में है तो जिस ब्रोकर के साथ डीमैट अकाउंट में है या फिर जिस एंटिटी के साथ डीमैट अकाउंट में आप वहीं से सेल कर सकते हो, या फिर आपको कैम्स या कार्वी जाना होगा आपको डीमेटराइज को ऑनलाइन सेल करने के लिए। ये चीज़ ध्यान रख लेना। अगर आपका म्युचुअल फंड डीमेट में नहीं है तो आराम से इसको सेल कर दो। आप जो है MF सेंट्रल लॉगिन कर लेना। मेरा जो है वीडियो अवेलेबल है, साइन अप कैसे करते हैं और लॉगिन कैसे करते हैं एमएफ सेंट्रल को, मेरे चैनल पे आप सर्च करना मिल जाएगा। यहाँ पे देखो मैंने इसको लॉगिन कर लिया है। यहाँ से आप पोर्टफोलियो देख सकते हो, पोर्टफोलियो पे क्लिक करना, जो भी चीज़ें होंगी यहाँ पे आपको दिख जाएंगी। एसेट वाइज आपको दिख जाएगा कौन से आपको फंड्स में कितना रिटर्न मिल रहा है आपको। यहाँ पे आपको फंड हाउस वाइज यहाँ पे दिख जाएगा आपको चीज़ें कैसी हैं और इन्वेस्टेड अमाउंट कितना है और चीज़ें कैसे वर्कआउट कर रही हैं आपको। मुझे यहाँ पे रिडीम करना है। अगर आपका डीमेट होल्डिंग है कुछ भी तो यहाँ से आपको दिख जाएगा। आपको जो भी आप सर्च करना है यहाँ से आप सर्च कर लेना। बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है, कैम्स और कार्वी ने मिलकर बनाया हुआ है। ये आपको बनाया इसलिए गया है कि जो भी आपके म्युचुअल फंड कैम्स में है और कार्वी में है, आप एक जगह इसको ट्रैक कर सकते हो, आप रिडीम कर सकते हो, ट्रांजैक्ट कर सकते हो, बाई कर सकते हो, शिप कर सकते हो। तो इस प्लेटफॉर्म के साथ जो आपको अच्छा फीचर मिलने वाला है। यहाँ पे आपको ट्रांजैक्ट का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करना। जैसे ही क्लिक करोगे लमसम सिप का है। मैं वीडियोज डालता रहूंगा, आपको समझने में आसानी होगी। यहाँ मुझे पहले रिडीम करना है तो रिडीम समझा देता हूँ मैं आपको। रिडीम के ऑप्शन पे क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे आपको फोलियो नंबर दिख जाएगा, स्कीम नेम दिख जाएगा और यहाँ पे आपको जो भी चीजें अवेलेबल अमाउंट आपको दिख जाने वाली कितनी है, यहाँ पे आपको अवेलेबल यूनिट्स दिख जाने वाला है। एक चीज ध्यान रखना, ये मेरा axis long term equity fund है, रेगुलर ग्रोथ, मतलब ये जो है मेरा टैक्स सेविंग प्लान है। टैक्स सेविंग प्लान में क्या होता है, जिस डेट को आपको एनएवी क्रेडिट होगा उस डेट से आपका थ्री इयर्स का लॉक इन रहेगा। तो यहाँ पे जो आपको यूनिट्स दिख रहा है ना, इस पूरे यूनिट्स को आप निकाल नहीं सकते। जिस यूनिट्स का थ्री इयर्स टाइम ओवर हो चुका है वही यूनिट्स आप रिडीम कर सकते हो। ये चीज ध्यान रखना। ये आपको कहाँ दिखेगा, ये आप जो है एक्सिस म्युचुअल फंड का ऐप ओपन करोगे तो वहां पे आपको दिख जाएगा कितना यूनिट्स आप रिडीम कर सकते हो मैक्सिमम। दोस्तों यहाँ पे देखो फोलियो 1191 है, आपका फोलियो यहाँ पे 1191 है। यहाँ पे जो मैक्सिमम यूनिट्स ये रिडीम कर सकता है वो रिडीम कर सकता है 101.565, इतना यूनिट रिडीम कर सकता है। मतलब इतने यूनिट्स का जो है थ्री इयर्स का लॉक इन पूरा हो गया है, लेकिन इसके पास यूनिट्स पड़ा हुआ है 278.217। तो वो चीज़ ध्यान रखना, जितना मैक्सिमम यूनिट्स आप रिडीम कर सकते हो जिसका लॉक इन थ्री इयर्स कंप्लीट हो चुका है वही आप रिडीम करना। अगर आप पूरा 278.217 लिखोगे तो आपका ऑर्डर रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि बाकी यूनिट्स जो है यहाँ पे वो आपका थ्री इयर्स के लॉक इन में है। तो जब भी आप रिडीम करना, खास करके टैक्स सेवर फंड, वहां पर देख लेना यूनिट्स का कौन सा थ्री इयर्स पीरियड कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे मैं वन जीरो वन यूनिट प्लेस करूंगा, दिखाता हूँ कैसे करना है। तो ये चीज समझ गए। इसको आप म्युचुअल फंड ऐप ओपन करोगे तो यहाँ पे कितने अवेलेबल यूनिट्स हैं आपको वो दिख जाएंगे एक्सिस के म्युचुअल फंड में। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देख लो एक्सिस म्युचुअल फंड है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ बॉक्स पे और यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। देखो दोस्तों, आपको रिडीम बाय आपको अमाउंट करना है। आपको मान लो टेन थाउजेंड रुपीज का जो है यूनिट्स लॉक इन जो है कंप्लीट हो चुका है थ्री इयर्स का, आपको मान लो फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो है रिडीम करना है तो यहाँ पे आपको एट्टी पॉइंट फाइव यूनिट्स जो है रिडीम होंगे और जो भी आपका पैसा है फाइव थाउजेंड रुपीज़ वो आपकी ये बैंक अकाउंट में, यहाँ पे बैंक अकाउंट दिख रहा है आपको, इस बैंक अकाउंट में T plus two working days में जो है आपको क्रेडिट हो जाएंगे अगर आपने थ्री पी एम से पहले जो है रिडेम्पशन रिक्वेस्ट प्लेस किया है तो। यहाँ पे मुझे यूनिट्स रिडीम करना है तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। मेरे पास 101 यूनिट्स अवेलेबल हैं जिसको मैं रिडीम कर सकता हूँ। उसका वैल्यू हो रहा है six thousand two hundred seventy three point sixty five rupees. तो इसको मैं सेल करूंगा और मेरे पास रिमेनिंग अमाउंट इतने बचने वाले हैं। तो यहाँ पे जो है रिडीम यूनिट्स 101 मैं कर रहा हूँ, मेरे पास two seventy eight point two one seven जो है यूनिट्स अवेलेबल हैं, इसमें से ये माइनस हो जाएंगे, बाकी यूनिट्स मेरे रहेंगे। उसका थ्री इयर्स लॉक इन पूरा नहीं हुआ है, जब पूरा होगा मुझे मान लो उसको रिडीम करना है या सेल करना है तो वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि मैं उसको होल्ड करूँ या सेल करूँ। तो मेरे पास फिलहाल अभी 101 यूनिट्स जो हैं वो रिडीम करने लायक हैं, मैंने पुट कर दिया। रिडीम ऑल यूनिट पे क्लिक मत करना क्योंकि यहाँ पे आपके पार्शियल यूनिट्स जो हैं वो थ्री इयर्स के लॉक इन वाले हैं। अगर आप ऑल यूनिट्स पे क्लिक करोगे तो आपका ऑर्डर रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि बाकी यूनिट जो हैं वो लॉक इन में है, वो सेल नहीं हो सकते जब तक थ्री इयर्स कंप्लीट नहीं होगा। ये चीज़ ध्यान रख लेना। आपको करंट एनएवी 62.12 का है और एक्सिस बैंक अकाउंट ये है मेरा, तो जो भी मेरा बैलेंस है T plus two working days में, क्योंकि मैं आज थ्री पी एम से पहले ऑर्डर प्लेस कर रहा हूँ तो T plus two working days में आज फ्राइडे है, फ्राइडे मतलब Trading डे, उसके बाद Monday trading plus one day, Tuesday trading plus two day. Tuesday को मेरे शाम तक मेरे बैंक अकाउंट में पैसे पहुंच जाएंगे अगर मान लो बीच में हॉलीडे नहीं है तो। सैटरडे संडे काउंट नहीं होगा। मैं यहाँ पे I agree पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन है, इस पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको एक ओटीपी गया होगा, ओटीपी पुट कर दो और वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक कर देना। दोस्तों मैंने ओटीपी पुट कर दिया है, वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन है, इस पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे देखो your request is successfully submitted with tracking reference number इतना। तो यहाँ पे ट्रैक माई रिक्वेस्ट है, इस पे क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे देखो एक्सिस म्युचुअल फंड फोलियो नंबर ये रहा, रिडेम्पशन रिक्वेस्ट प्लेस कर दिया, ट्रांजैक्शन नंबर ये रहा आपका, डेट आपको थर्ड मार्च को प्लेस किया है आपने और स्टेटस इन प्रोग्रेस है। व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करो तो यहाँ पे चीजें आपको दिख जाएंगी। अगर आप यहाँ पे देखो ट्रैक स्टेटस है, इस पे क्लिक करना और चीजें आप देखते रहना। अगर आपको रिडीम हो जाएगा तो यहाँ पे चीजें आपको दिख जाएंगी। T plus two working days में पैसे आपके बैंक अकाउंट में पहुंच जाएंगे। पैनिक मत होना, सैटरडे संडे हॉलीडे काउंट मत करना, वो आपका हॉलीडे रहता है। T plus two working days के अंदर बैंक अकाउंट में पैसे आपको पहुंच जाएंगे शाम से पहले। समझ गए दोस्तों? तो ऐसे करके आप ट्रांजेक्ट कर सकते हो, रिडीम कर सकते हो म्युचुअल फंड सेंट्रल से। बहुत ही अच्छा ऐप है, इसको आप डाउनलोड कर लो, साइन अप कर लो, लॉग इन कर लो। यहाँ पे सीधे आप सब कुछ ट्रैक कर सकते हो। यहाँ पे जो है मैं एक एक करके सबका वीडियो ले आऊंगा। आपको लमसम सिप कैसे करते हैं, इन्वेस्ट कैसे करते हैं, मोर रिडेम्पशन बता दिया है, स्विच कैसे करते हैं, ई मैंडेट कैसे करते हैं, क्या होता है, एसटीपी क्या होता है, कैसे करते हैं, एसडब्ल्यूपी कैसे करते हैं और यहाँ पे सिस्टमेटिक ट्रांजैक्शन क्या होता है, तो वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा डिटेल में। दोस्तों देखो यहाँ पे आपने जो है एमएफ सेंट्रल से ऑर्डर प्लेस किया था और आपको मैसेज आ गया, dear investor your redemption request in Axis mutual fund, ये फोलियो नंबर ये रहा, फॉर यूनिट्स इतना, ट्रांजैक्शन नंबर इतना, dated has been received, thank you for transaction MF central. तो यहाँ पे आपको ऐसा मैसेज आएगा, सिंपल है, आप इसको जो है ट्रैक करते रहना। T plus two working days के अंदर पैसे आपके बैंक अकाउंट में पहुंच जाएंगे। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो जो है अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।